आज हम लोग बात करने वाले हैं वेकवलरी के दूसरी लेक्चर टू की और जैसा कि आप जानते हैं कि यह एक स्प्रिंटर बैच है जो की स्सी चेचल 2020 यानि कि जो 2021 में एकजाम होगा हमारा उसके लिए काफी ज्यादा helpful वीडियो होगा यह और इसमें हम लोग एकदम slow और basic से पढ़ेंगे और इसमें आपको daily वीडियो मिलेगा morning में 8 बजे तो अपने notes में लिखते रहिए और पढ़ते रहिए यह आपको काफी जाता help करेगा जो भी आपके close test वगरा होते हैं comprehension होते हैं और vocabulary वाला जो portion होता है उ कि जो चलिए वीडियो को सुरो करते हैं पहला हमारा word लिखा हूँ है feasible feasible मतलब होता है ऐसी कोई चीज चीज पॉसिबल हो उसके लिए हमारा word आता है feasible आप possible भी बोल सकते हैं जा आप बोल सकते है może plausible या तो पिर हमारा एक word आता हैli variable इन सभी का मतलब dicho a possible live यानि की वो practical हो और साथ ही profitable view तो ये इन दोनों के combined के अगर word की बात करें तो feasible या तो फिर हमारा plausible या viable word जूज किया आता है next word है plummet plummet मतलब क्या होता है plummet मतलब होता है यानि कि जब कोई चीज share बगारा जैसे share होते हैं बहुत तेजी से धड़ाम से नीचे गर जाते हैं यानि कि बहुत ज़्यादा decrease हो जाते हैं और deflation आ जाता है उसमें तो उसके गरने के लिए हमारा word आता है plummet अगला हमारा word लिखा हो है बोर्स बोर्स मतलब क्या होता है बोर्स मतलब होता है जो हमारा stock एक्चेंज होता है उसे बोलते हैं जैसे कि इंडिया का BSE है Bombay Stock Exchange तो बोर्स मतलब होता है जो stock exchange होता है उसके लिए बोलते हैं अगला हमारा word लिखा होए smackr मतलब क्या होता है पंटर या bookie जो हमारा word है ये हमारा 60 बाज के लिए आता है अगला हमारा word लिखा हुआ है rigged, rigged मतलब क्या होता है, rigged वैसे तो कई सेंस में आता है, एक तो आता है rigged market के लिए, और एक आता है rigged election के लिए, इलेक्शन वाला जो है वो बहुँ जादा important है, rigged election मतलब होता है जो धांदली से भरे हुए चुनाव होते हैं, उसे बोलते है rigged election, जिसमें बहुँ जादा धांदली हुई हो, यानि कि गलत तरीके का इस्तेमाल हुआ हो, गलत तरीके से use हुआ हो, उसे बोलते है rigged election, और rigged market बीसी की बोलते हैं जो धनली सबराववा मार्केट हो उसे बोलते हैं अगला हमारा वर्ड लिखा हुआ है यानि कि कयास लगाते हैं या अनुमान लगाते हैं कि जो share है वो high होंगे या low होंगे यानि कि बढ़ेंगे या घटेंगे उसके लिए जो कयास लगाते हैं अनुमान लगाते हैं उसे बोलते हैं speculator यानि कि share broker next word hammering the market यानि कि a kind of manipulation यानि कि आप बोल सकते हैं कि जानबूच के मार्केट को गिराना जानबूच के मार्केट को गिराने के लिए हैमरिंग दा मार्केट वर्ड यूज किया आता है वेंशे और कैपिटल मतलब क्या होता है वेंशे और कैपिटल मतलब होता है या एक हमारा वर्ड है जिसे बोलते हैं Seed Capital Venture Capital यह Seed Capital मतलब होता है जब किसी नए प्रोजेक्ट पर पैसा इन्वेस्ट किया आता है तो उसे बोलते हैं Venture Capital यह हमारा Seed Capital Next वर्ड है Sleeping Partner Sleeping Partner मतलब क्या होता है Sleeping Partner का Concept यह है कि ऐसा बेखती जैसे कि दो यहाँ पर Partner है और दो बेखती है एक ने कहा कि हम Business शुरू करेंगे आपके साथ लेकिन हम केवल उसमें पैसा लगाएंगे Only हम केवल पैसा लगाएंगे तो Sleeping Partner वो होता है जो केवल बिजनेस में पैसा लगाता है यानि कि केवल पैसा इन्वेस्ट करता है बाकी सारा जो दूसरा परसन होता है उसका जो दूसरा होता है वो सारी शीज मैनेज करता है लेकिन पहला बेखती जो पैसा केवल लगा रहा है उसे बोलते हैं Sleeping Partner नेक्स्ट है embargo, embargo मतलब क्या होता है embargo मतलब होता है embargo या एक word आता है हमारा saint यह आता है कि एक अधेश के एक country के द्वारा दूसरे country पर लगायागया प्रतिबंद जो होता है उसे बोलते हैं embargo freaking और sanction word हमारा loan के लिए भी आता है यानि कि loan sanction होने के लिए loan pass हो जाता है तो word आता है loan sanction हो गया यानि कि loan pass हो गया और embargo और sanction दोनों का मतलब होता है एक country के द्वारा दूसरे country पर लगाया गया प्रतिबंद उसे बोलते हैं embargo या sanction यहाँ पर मैंने बताया sanction the loan आता है यानि कि loan pass होने के लिए हमारा word आता है sanction the loan next है alliance, alliance मतलब क्या होता है alliance या आप बोल सकते हैं कि जो coalition होता है coalition आप बोल सकते हैं या आप ties बोल सकते हैं गठ जोड जो होता है basically जो politics में गठ जोड बगरा होती है coalition होता है, ties होता है दो पार्टियों के बीच में उसे बोलते है alliance और coalition या ties Cash Cow मतलब क्या होता है Cash Cow भोल सकते है आप याप भोल सकते है Milch Cow याप भोल सकते है Money Spinner इन सभी का मतलब होता है ऐसी एक कंपनी जो हमेशा Profit देती है यानिकी फायदा देती है उसे भोलते है Cash Cow या Milch Cow M-I-L-C-E-C या भोलते है Money Spinner Consolidate मतलब क्या होता है Consolidate मतलब होता है Consolidate का Concept यह होता है कि किसी चीज़ को आप मजबूत कर रहे है मजबूत करने के लिए और जो Consolidation होता है यह होता है मजबूत करने का जो Process होता है उसे कहते है Consumer Durables मतलब क्या होती है जो हमारी Daily की जो वस्तुवें होती हैं यानि कि आप बोल सकते हैं रोज मर्रा के वस्तुवें उसे बोलते हैं consumer durables अगला है subsidy, subsidy मतलब क्या होता है subsidy मतलब जो हमें discount मिलता है या आप सीधे तोर पर कह सकते हैं shoot government कई तरह की subsidy देती है जैसे कि gas पर LPG वगरा में जो subsidy देती है और farmers को भी बहुत ज़्यादा scheme कई सारी scheme चलती है उसमें subsidy देती है तो subsidy मतलब होता है जो छूट होती है जैसे कि sheets में subsidy दी जाती है बीज में कि आप जो farmer है वो बीज खरीद लें और उनको subsidy दी जाएगी यानि कि छूट दी जाती है उसे subsidy बोलते है बार्टर मतलब क्या होता है बार्टर मतलब होता है कि क्या होता है कि बार्टर करना या swap करना या आप बोल सकते है exchange करना आपने देखा होगा जब कभी आप shopping करने जाते हैं तो उनके पास एक छोटी सी machine होती है और जिसमें आप card लगाते हैं और money transfer हो जाती है उनके account में तो यह swap machine उसे बोलते हैं यानि कि बार्टर का जो concept है वो exchange करना यानि कि आप किसी एक चीज के बतले दूसरी चीज purchase कर रहे हैं उसे बोलते हैं बार्टर liability मतलब क्या होता है liability मतलब होती है जो आपकी जिम्मेदारी होती है जिम्मेदारी के लिए हमारा word आता है liability और next हमारा word लिखा हो है volatile मतलब क्या होता है volatile मतलब होता है fluctuation fluctuation यानि कि उतार या चढ़ाओ आपने देखा होगा market में बहुँ जादा उतार चढ़ा होता fluctuation होता है यानि कि ऐसी market जो full of fluctuation fluctuation से बारी होई हो उसे volatile market कहते हैं और next हमारा word है acquire acquire मतलब होता है किसी चीज का take over करना यानि कि take over करना यानि कि अधी grand कर लेना